दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BLS Jan Seva Kendra के का नया रजिस्ट्रेशन आप किस तरीके से कर सकते हैं, नया जन सेवा केंद्र कैसे ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों मेरा नाम अनुपम, आप देख रहे हैं YouTube channel extra tech world. एक लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, क्लिक करते ही आप इस page पे आ जाएंगे। आने के बाद में आप C S C three point O पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आपको एक लिस्ट मिलेगी जिसमें आपके डिस्ट्रिक्ट का नाम और सामने service प्रोवाइडर का नाम दिया हुआ होगा। अब यहाँ पे देख सकते हैं आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं उसके सामने डीएसपी यानी कि service प्रोवाइडर का नाम दिया गया है, जिसमें से मैं Vayam Tech का, Sahaj का और सभी का वीडियो बना चुका हूँ, जिसका आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जिनके सामने BLS service provider है। यहाँ पे देखिए बलिया में BLS international services limited और यहाँ पे बलरामपुर में भी हैं, यहाँ पे महाराजगंज में भी हैं। तो जिस भी डिस्ट्रिक्ट में BLS Jan Seva Kendra चलता है उनका रजिस्ट्रेशन उनको किस तरीके से करना है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आप आ जाएंगे सात नंबर पे BLS international services limited. इस पे आप लिंक पे क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पे लिंक पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करते आप यहाँ पे इसकी वेबसाइट पे चले जाते हैं। अब यहाँ पे आपको सारी चीज़ें बता दी गई हैं जो कि आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। यहाँ पे मैं इसको हटा देता हूँ। नया रजिस्ट्रेशन करने के लिए रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको सबसे पहले बताया जाता है कि इस फॉर्म को भरने के लिए आपको मोजिला फायरफॉक्स ब्राउज़र ही यूज करना है। यहाँ पे आपको साफ-साफ बताया गया है kindly don't use Chrome browser if you want to make the payment. अगर आप पेमेंट करना चाहते हैं इनकी वेबसाइट पे तो आपको मोजिला फायरफॉक्स यूज करना होगा। तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको अपना नाम डालना है, मोबाइल नंबर डालना है, ईमेल आईडी डालना है और सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करते ही आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी चला जाएगा जो कि ओटीपी डाल देना है। Then आपके सामने इस तरीके का एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आपका नाम, मोबाइल नंबर, मेल आईडी पहले से हो जाएगा जो कि आप एडिट नहीं कर पाएंगे। अब आपका नाम हिंदी में डालना है आपको यहाँ पे, आपके पिता का क्या नाम है या हस्बैंड का वो यहाँ पे डाल देना है। फिर आपका जेंडर क्या है वो डाल देना है। फिर आपकी डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लें और यहाँ से आप जो है वो ये डाल दें। फिर आपका पैन कार्ड नंबर क्या है वो यहाँ पे डालना है। फिर आपका आधार कार्ड नंबर वो यहाँ पे डालना है। अब यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है ऑलरेडी बी एल ई, तो आप नया रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो यहाँ पे नो कर दीजिए। नीचे बढ़ते हैं तो यहाँ पे एरिया की डिटेल्स डाल देनी है कि आप शहर से बिलोंग करते हैं या गांव से। तो गांव से करते हैं तो रूरल पे क्लिक कीजिए, शहर से करते हैं तो अर्बन पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपका डिस्ट्रिक्ट क्या है, तो इतने डिस्ट्रिक्ट में ये service प्रोवाइड कर रहे हैं, तो जिस भी डिस्ट्रिक्ट से आप बिलोंग करते हो डिस्ट्रिक्ट डालिए, तहसील डालिए, ब्लॉक डालिए, ग्राम पंचायत डालिए, फिर उस ग्राम पंचायत के किस गाँव में आते हैं वो डालिए, फिर आपका पिन कोड क्या है वो डालिए। फिर यहाँ पे CSC एड्रेस आपको डाल देना है। CSC एड्रेस यदि आपके एड्रेस जैसा सेम है तो वो कंप्लीट डाल दीजिए, या फिर अगर आप अपने पास के गांव में या कहीं मार्केट में जहां भी ओपन करना चाहते हैं CSC, यहाँ पे वो CSC का एड्रेस आपको डाल देना है।
नीचे बढ़ाएंगे तो यहाँ पे आप डॉक्यूमेंट अपलोड आपसे मांगा जाता है, पैन कार्ड की कॉपी अपलोड करनी है, आधार कार्ड अपलोड करना है। आप अपनी बैंक पासबुक या फिर किसी उसके अकाउंट की जो चेक है वो कैंसिल चेक अपलोड कर सकते हैं। तो बैंक पासबुक का फ़ोटो यहाँ पे अपलोड कीजिए। फिर आपकी दुकान की पिक इनसाइड और आउटसाइड दोनों को मिक्स कीजिए एक ही फ़ोटो में और यहाँ पे अपलोड कर दीजिए। फिर एजुकेशन का सर्टिफिकेट आपने जितनी पढ़ाई कर रखी वो यहाँ पे कर दीजिए। साथ ही साथ नोट पढ़ लीजिए कि यहाँ पे आपका फॉर्मेट जो है J P G P N G format में होना चाहिए और ढाई सौ के बी से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। तो आप अपने डॉक्यूमेंट दो सौ डी पी आई में स्कैन करें और यहाँ पे अपलोड कर दें। अब यहाँ पे आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर में क्या क्या है, प्रिंटर स्कैनर पे आपको यस करना है, लैपटॉप डेस्कटॉप में से आपके पास क्या है वो आपको डालना है। अब यहाँ पे आपको नीचे बताया गया है, अब यहाँ पे आप क्लिक कीजिए और डिक्लेरेशन फॉर्म पे पढ़ना है तो यहाँ पे आप क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पे जो भी इनकी चीज़ें हैं वो आप पढ़ सकते हैं। इसको कट कर दीजिए, फिर यहाँ पे टिक करके रजिस्टर पे क्लिक कर दीजिए। फिर आपको रजिस्ट्रेशन फ़ीस देनी होगी। वो फ़ीस क्या रहेगी उसका पता करने के लिए आपको Edistrict के वेबसाइट पे जाना है, C S C three point O पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही ये ओपन हो जाता है। यहाँ पे district wise D S P list यहाँ पे भी है और साथ ही साथ नीचे जाएंगे तो district wise D S P list यहाँ पे भी है। इस पर आप क्लिक कर देंगे तो आपके डिस्ट्रिक्ट का जो भी District Manager है उसका कॉन्टैक्ट नंबर आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप नीचे चले जाइए तो यहाँ पे देखिए बी एल एम सर्विसेज कहाँ पे है, तो जिस भी डिस्ट्रिक्ट में यहाँ पे देखिए B L S sorry B L S international services, तो यहाँ पे देख सकते हैं अयोध्या में भी है। तो यहाँ पे शोभनाथ हैं, तो District Manager, इनको कांटेक्ट, अगर आप इस डिस्ट्रिक्ट से हैं तभी इनको कांटेक्ट करें, जिससे आपकी फ़ीस और बाकी सारी जानकारियाँ इनसे ले पाएंगे। तो इस तरीके से रजिस्ट्रेशन कीजिए, रजिस्टर कर लीजिए, पेमेंट कर दीजिए, आपको आपकी मेल आईडी पे रजिस्ट्रेशन डिटेल्स मिल जाएंगी। फिर उसके बाद में पंद्रह दिन के अंदर आपको आईडी पासवर्ड मिल जाता है। आपको दो आईडी पासवर्ड दिए जाते हैं, एक जी टू सी जो कि आप इसी portal पे लॉगिन कर पाएंगे और एक बी टू एक बी टू सी जो कि आप इस portal पे लॉगिन कर पाएंगे, एक जी टू सी जो कि आपको यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट का लॉगिन होगा, जिससे कि आप आई जात निवास वगैरह या गवर्नमेंट की जो भी सर्विसेज हैं वो उनका लाभ लोगों को दे पाएंगे और आप अपने पैसे कमा पाएंगे। सो, इस तरीके से रजिस्ट्रेशन करना है BLS Jan Seva Kendra का। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपके डिस्ट्रिक्ट के आगे कोई और service प्रोवाइडर है, जैसे वैमटेक है, Sahaj है, इंडिया पावर लिमिटेड है, IPCL है और CSC है, तो उनका भी वीडियो मैंने बनाया है कि हर कंपनी का अलग अलग वीडियो मैंने बनाया है। लिंक डिस्क्रिप्शन में सभी के जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। जिस भी कंपनी आपके डिस्ट्रिक्ट के सामने जो भी कंपनी है उनका वीडियो देख लीजिए। नया जन सेवा केंद्र लेना चाहते हैं, किस तरीके से रजिस्ट्रेशन करना है, आपको सब कुछ मैंने बताया है, तो देख देख के आप कर सकते हैं खुद से किसी की मदद लिए बिना। और साथ ही साथ अपने District Manager से कांटेक्ट ज़रूर करें। आप किसी भी आपके डिस्ट्रिक्ट के सामने कोई भी कंपनी हो।
आप कॉन्टैक्ट लिस्ट पे जाइएगा और वहाँ पे District Manager से कंसल्ट ज़रूर कीजिएगा उनसे फ़ीस वगैरह के बारे में या फिर जो भी जानकारी आप लेना चाहते हैं, क्योंकि एक वीडियो में सब कुछ बताना संभव नहीं है, आपको सही जानकारी वहीं पे ही मिल पाएगी। तो इस वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मन में कोई सवाल या सुझाव है तो भी हमें कमेंट कर सकते हैं। इस वीडियो को शेयर कर दीजिए बी एल एस वालों के साथ, मतलब जो भी बी एल एस जिनके यहाँ पे service प्रोवाइडर है तो वो देख के अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि न्यू वीडियोज़ नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलते रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। अगर किसी अदर कंपनी से आपके यहाँ पे service मिल रही है तो उसका भी वीडियो देख सकते हैं। सभी वीडियो मैंने बनाए हैं और सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करें। जय हिंद।